एक बार की बात है Mad Max और Timbuktu जंगल से जा रहे थे Timbuk Mad Max से बोलता है यहाँ जंगल में मुझे क्यों लेकर आए हो? तभी Mad Max कहता है कि मुझे एक बहुत ही जरूरी काम है मेरा एक दोस्त मुझसे मिलने के लिए यहाँ आने वाला है तभी यहां पर एक उदनतश्तरी आती है और उसमें से एक एलियन नीचे उतर कर आता है वह एलियन Mad Max से कहता है कि बता मेरे दोस्त मुझे क्यों याद किया है Mad Max एलियन से कहता है कि मेरे दोस्त जंगल में वीर और इमली जो की मेरे दुश्मन है बैठे हुए है तु वहां से इमली को उठा कर यहां ले आ, यह सुनकर एलियन इमली को पकड़ने के लिए चला जाता है जंगल में इमली वीर को कहती है, सुनो वीर मुझे यहां बहुत दर लग रहा है मैंने मैड मैक्स को जंगल में आते हुए देखा था तब ही एलियन आता है और अपनी सुपर पावर से इमली को बेहोश कर देता है और इमली बेहोश होकर जमीर पर गिर जाती है, एलियन इमली को उठा कर भाग जाता है वीर अपना रोबो सुन पहां कर एलियन का पीछा करने लगता है एलियन अपने उडन तस्तरी से बहुत तेज चल रहा था और वीर भी उसका पीछा कर रहा था वीर एलियन के पास पहुँच जाता है और अपनी सुपर पावर से एलियन पर अबला करता है जिससे एलियन का स्पैस्शिप जलने लगता है और नीचे गिल जाता है एलियन इमली को नीचे गिरा देता है और भाग जाता है वीर आता है और इमली से कहता है इमली उठ जाओ मैंने एलियन को भगा दिया है इमली खड़ी हो जाती है और वीर के साथ घर चली आती है दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना